नमस्कार दोस्तों आज के हमारे इस वीडियो में हम जानेंगे दस उन देसों के बारे में जहांपर यहूदी धर्म के लोग बड़ी संख्या में रहते हैं साथ में ये भी जानेंगे कि यहुदी धर्म के लोग की जनसंख्या दुनिया में कितनी है और भारत में कितने यहुदी लोग रहते हैं दोस्तों अगर दुनिया में बात की जाए कि जुईस लोग कितने रहते हैं तो पूरी दुनिया में यहुदी लोग की जो कुल जनसंक्या है वो लगबक 1.60.000.000 है यानि एक काफी छोटी कम्यूटी है यानि इस धर्म के लोग पूरी दुनिया में काफी कम हैं भारत में भी क इसका जन्म जेरुसलेम में माना जाता है और हजारों साल पहले यहुदी लोग इसी छेतर के आसपास रहते थी लेकिन उन पर हुए अत्याचारों के कारण वो दुनिया के कई देशों में जाकर बस गए लेकिन वहां भी उनके सांथ कई अत्याचार होई और हिटलर ने तो लाखों यहुदियों को बेवजा मरवा दिया था इसलिए जातर यहुदी वापस अपने छेतर यानि इसराइल लोटे और 1948 में यहुदी बहुत संक्यक देश इसराइल की स्थापना की तो चलिए एक एक करके जानते हैं कि पूरी दुनिया में कौन से वो दस देश हैं जहां पे सबसे ज़्यादा यहुदी लोग रहते हैं तो हमारी इस लिस्ट में दसवे नमबर पर आता है ब्राजील दोस्तों ब्राजील में यहुदी समुदाय की जनसंक्या लगबग 93,200 है यह लोग यहाँ पे काफी लंबे समय से रहते हैं और यह ब्राजील की जनसंक्या के 0.04% है दोस्तों इस लिस्ट में नौवे नमबर पर आता है औस्टिलिया जहाँ पर लगबग 11,400 यहुदी लोग रहते हैं इनकी जनसंक्या औस्टिलिया की जनसंक्या का 0.46% है यहुदी लोग यहाँ पर जादतर बिजनेसमेन और पड़े लिखे हैं इसके बाद अगले नमबर पर आता है जर्मनी दोस्तों यहुदी लोग पहले के समय में सबसे ज़्यादा यूरोपियन कंट्री में ही रहा करते थे लेकिन हिटलर और उनकी नाजी सेना द्वारा उन पर इतने अत्याचार हुए कि लाकों यहुदी मारे गए और लाकों जान बचा कर भाग गए लेकिन अब जर्मनी में केवल एक लाक सोला हजार यहुदी ही रहते हैं जो कि जर्मनी की जनसंख्या का 0.14% है इसके बाद इस लिस्ट में सातों नमबर पर आता है रसिया दोस्तों रूस में यहुदी समुदाए के एक लाक बहतर हजार लोग रहते हैं जो कि रूस की जनसंख्या के मातर 0.12% है रूस में भी जुईस लोग लंबे समय से रहते हैं और दुत्यविशुद के बाद इन पर यहां पर भी कई अत्याचार हुए थे इसके बाद अगले स्थान पर आता है अर्जंटीना यहुदी समुदाई की एक बड़ी आबादी दक्सिन अमेरिकी देश अर्जंटीना में भी रहती है अर्जंटीना में एक लाक अस्ती हजार यहुदी लोग रहते हैं जो कि यहां की जनसंख्या के मातर 0.41% है यहुदी समुदाई की पांचुई सबसे बड़ी आबादी यहुदी आबादी रहती है यहां पर 2,90,000 यहुदी आबादी रहती है जो कि यहां की जनसंख्या के 0.43% है यानि यहां पर भी यह लोग अलपसंख्या कें इसके बाद इस लिस्ट में 3,90,500 यहुदी लोग रहते हैं जो कि कैनेडा की जनसंख्या का 1.06% है इसके बाद अगले लिस्ट पे आता है फ्रांस यूरोपिय देशों में सबसे ज़्यादा यहुदी आबादी फ्रांस में ही रहती है यहां पर 4,53,000 यहुदी लोग रहते हैं जो कि फ्रांस की आबादी के 0.70% है इसके बाद इस लिस्ट में आता है अमेरिका दोस्तों यहुदी लोगों की दूसरी सबसे बड़ी आबादी अमेरिका में रहती है अमेरिका में लगबग 57,000,000 यहुदी रहते हैं जो कि अमेरिका के 1.7% है अमेरिका में बड़े-बड़े बिजिसमेन से लेकर वैग्यानिक तक यहूदी हैं और अमेरिका की पॉलिटेक्स में भी उनकी अच्छी पकड़ है इसके बाद इस लिस्ट में पहले नमबर पर आता है इसराइल इसराइल दुनिया का एक मातर यहूदी देश है जहांपर यहूदी लोग बहुर संक्यक हैं इस्राइल में यहुदी धर्म के लोगों की जनसंक्या 6,638,500 है यानि इस्राइल की जनसंक्या का 74.8% यहुदी हैं बाकी इस्राइल में मुस्लिम, इसाई और कुछ अन्य धर्मों के लोग भी रहते हैं दोस्तों यहुदी लोग एक ऐसी कम्यूटी हैं जिसने सबसे ज़्यादा अत्याचार सहे हैं लेगन आज के समय में सबसे ज़्यादा डैवलप भी यहुदी लोग ही हैं और जादतर देसों में ये बड़े बिजनसमेन ही होते हैं अमेरिका की एक सबसे बड़ी कंपनी फेस्बुक के जो मालिक हैं मार्क जुकरबर्ग वो भी एक यहुदी हैं इसलिए इसराइल अरब देशों के बीच में सबसे ज़्यादा डैवलप कंट्री है इनके पास एक स्ट्रॉंग आर्मी है अच्छे वैग्यानिक है और दुनिया अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब करना बिल्कुल ना भूले हम अपने इस चैनल पर ऐसी ही जानकारियां देते रहते हैं इसके बाद हम मिलेंगे अपने नेक्स वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद जैहिंद